नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
Nagpur smart and sustainable city development corporation limited एवं nagpur महानगर पालिका ने आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में 1 जनवरी से 26 जनवरी तक इंटरसिटी फ्रीडम टू वॉक एंड साइकिल कैंपेन का आयोजन किया है। केंद्र सरकार के आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय के निर्देशानुसार इस पहल का आयोजन किया जा रहा है। अभियान का उद्देश्य नागरिकों को बेहतर स्वास्थ्य के लिए साइकिल चलाने और पैदल चलने के लिए प्रोत्साहित करते हुए वायु प्रदूषण को कम करना है। इस अभियान में भाग लेने के लिए नागरिकों को स्मार्ट सिटी nagpur द्वारा प्रदान किए गए लिंक पर क्लिक करके अपना नाम पंजीकृत करना होगा। स्मार्ट सिटी की मुख्य कार्यकारी अधिकारी भुवनेश्वरी एस ने कहा कि इस प्रतियोगिता के तहत nagpur वासियों के साइकिल चलाने और पैदल चलने का रिकॉर्ड स्टारवा मोबाइल ऐप में दर्ज होगा। विजेताओं का चयन उन लोगों में से किया जाएगा जो सबसे अधिक पंजीकरण करेंगे, सर्वाधिक दूरी तक साइकिल चलाएंगे और सबसे अधिक किलोमीटर की दूरी तक पैदल चलेंगे। हाल ही में मुख्य कार्यकारी अधिकारी भुवनेश्वरी एस ने शहरवासियों से इस प्रतियोगिता में बड़ी संख्या में भाग लेने और शहर को विजेता बनाने का प्रयास करने की अपील की। लॉयंस क्लब ऑफ nagpur एवं समर्पण सेवा संस्था की ओर से कलमना अनाज मार्केट में 110 मजदूर महिलाओं को ठंड से बचने के लिए ब्लैंकेट एवं शॉल का वितरण किया गया। कलमना धान्यगंज आड़तिया मंडल के सहयोग से शॉल एवं ब्लैंकेट का वितरण विधायक गिरीश व्यास के हाथों लायंस क्लब के अध्यक्ष उमेश महतो, कोषाध्यक्ष विनोद गुप्ता, प्रथम उपाध्यक्ष एवं समर्पण सेवा संस्थान के सचिव नरेश जुमानी की उपस्थिति में मंडल के हॉल में किया गया। इस अवसर पर कलमना धान्यगंज आड़तिया मंडल के अध्यक्ष सारंग वानखेड़े, सचिव मधुकर हिरुलकर, ऑडिटर एवं मंडल के अन्य सदस्य के अलावा ब्लैंकेट एंड शाल के दानदाता रविंजन चौधरी, हितेश जोशी, मनोज तिवारी, नरेंद्र कौशिक, जयकिशन लालवानी, राम धनवानी के साथ समर्पण सेवा संस्था के उपाध्यक्ष महेंद्र गुप्ता, संजय बड़ोले, प्रवीण जुमानी आदि उपस्थित थे। nagpur में बढ़ती ठंड के समय ब्लैंकेट एवं शाल पाकर गरीब मजदूर महिलाएं काफी खुश थी। लायंस क्लब की ओर से कुसुम जिंदल, ज्योति विनोद गुप्ता, निधि सावरकर, नीरज गुरनानी, किशोर भैया, सतीश जैन, विघ्नेश बिलसे, विनोद गुप्ता एवं उमेश महतो आदि दानदाताओं ने शाल प्रदान किए। संपूर्ण कार्यक्रम को सुचारू रूप से संचालन डॉक्टर महेश तिवारी ने किया।
पांडे लेआउट के पास स्नेहा नगर विट्ठल रुक्मिणी मंदिर में चल रही श्री नारद महापुराण की कथा में आचार्य श्री राजललन गोपाल जी महाराज द्वारा राजा रुक्मानंद की कथा भक्तों को सुनाई गई।
गंगा अवतरण की कथा सुनाते हुए उन्होंने कहा कि सागर के साठ हजार पुत्रों के उद्धार के लिए महाराज भागीरथ ने माँ गंगा की आराधना की। माँ गंगा भी भागीरथ पर बहुत प्रसन्न हुई और कहा कि मैं धरती पर आऊंगी, लेकिन मुझे धारण कौन करेगा, क्योंकि मेरा वेग इतना तेज है कि मैं पाताल लोक चली जाऊंगी। अतः आप भगवान शिव को प्रसन्न करो, वही मुझे धारण कर सकते हैं। भागीरथ ने शिव जी की तपस्या की और शिव जी ने प्रसन्न होकर कहा कि मैं तुम्हारी इच्छा जरूर पूरी करूंगा और शिव जी ने गंगा को अपनी जटाओं में धारण कर लिया और फिर जटाओं से बाहर कैलाश पर्वत से निकाला। गंगा जल से भागीरथ ने अपने पूर्वजों का उद्धार किया। माँ गंगा में सामर्थ्य है कि सौ योजन दूर से भी कोई गंगा गंगा बोलता है तो माँ गंगा उसका उद्धार करती है। भक्तगण ज्ञानवर्धक कथा सुनकर आनंदित हुए। Nagpur जिला नियोजन समिति की बैठक गुरुवार को पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत की अध्यक्षता में डॉक्टर वसंतराव देशपांडे सभागृह में आयोजित की गई। इस बैठक में विभिन्न विषयों पर चर्चा की गई। खासकर कोरोना संक्रमण की स्थिति को देखते हुए स्वास्थ्य योजना को लेकर चर्चा की गई। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के संबंध में अलग अलग वार्ड तैयार किए जाएंगे, ये जानकारी पालक मंत्री ने दी। साथ ही उन्होंने लोगों से कोविड नियमों का पालन करने का आह्वान भी किया। वहीं इकतीस दिसंबर और न्यू ईयर के चलते शहर में सख्त पाबंदियां लगाई जाने की जानकारी भी पालक मंत्री नितिन राउत ने दी। साथ ही उन्होंने बताया कि विधायक निधि से विभिन्न विकास कार्य करने के लिए निधि जल्द उपलब्ध किया जाएगा और इकतीस मार्च तक ये निधि संबंधित विकास कार्यों पर खर्च करना अनिवार्य होगा। इसकी जिम्मेदारी लेने के निर्देश अधिकारियों को दिए गए। समय सीमा तक यदि कार्य पूर्ण हो जाए तो बजट सत्र में नए विधि की मांग की जाएगी, पालक मंत्री ने कहा। हजरत बाबा ताजुद्दीन अवलिया बहुउद्देशीय संस्था की ओर से आयोजित बारहवें अजीमुन शान इज्तिमाई शादी समारोह में सोलह जोड़ों का निकाह हंसापुरी नाल साहब चौक Nagpur द्वारा इमाम अब्दुल रऊफ साहब चूना मस्जिद निकाह पढ़ाया गया। हजरत बाबा ताजुद्दीन अवलिया बहुउद्देशीय संस्था के अध्यक्ष मोहम्मद साजिद के नेतृत्व में समारोह आयोजित किया गया। इस समारोह में मुख्य अतिथि हजरत अल्लामा मुफ्ती अब्दुल कदीर खान जामिया अरबिया, हजरत बाबा सलीम चिश्ती कर्नाटक, कामठी के नगर अध्यक्ष शहजाद सेठ, रविंद्र कोठाल, नगर सेवक रमेश पुणेकर, मनोज चौबे, आशीष पांडे, वनीता ठाकरे, मोहम्मद नेता, राजकुमार वंजारी, राजेश खरे, नगर सेवक जुल्फिकार भुट्टो, हाजी फिरोज, प्रशांत गुप्ता, हाजी वकील, निशार, रिजवान सभी अतिथि का स्वागत संस्था के अध्यक्ष मोहम्मद साजिद ने पुष्पगुच्छ, शॉल व स्मृति चिन्ह भेंट देकर सम्मानित किया गया। कार्यक्रम सफल बनाने में अखिल भारतीय सेना अध्यक्ष शेख असलम, सोनू, सरफराज, नियाज, विनोद, फिरोज, आबिद, जावेद आदि ने परिश्रम किया। गोबर से निर्मित खादी प्राकृतिक पेंट खादी ग्रामोद्योग विभाग भारत सरकार Nagpur द्वारा निर्मित किया जा रहा है।
ये पेंट की अवधारणा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा की गई है। ये पेंट का प्रशिक्षण खादी ग्रामोद्योग आयोग द्वारा जयपुर में दिया जाता है। Nagpur के अनेक बेरोजगार युवक तथा महिला बचत गटों के महिला भाजपा कार्यकर्ता गडकरी के मार्गदर्शन से प्रेरित होकर खादी प्राकृतिक पेंट का प्रशिक्षण लेकर आए हैं। Nagpur शहर के मां वैष्णो देवी महिला बचत गट ने तो इस प्राकृतिक पेंट की एजेंसी धनराशि जमा करके शुरू की, लेकिन ये पेंट तथा डिस्टेम्पर की कीमत बाजार के अन्य पेंट से ज्यादा होने के कारण इसको बाजार में नहीं लिया जा रहा है। इस कारण इस प्राकृतिक पेंट को यदि सरकारी विभाग में अनिवार्य किया गया तो इसकी मांग बढ़ेगी और लोगों को इसकी गुणवत्ता के बारे में जानकारी प्राप्त होगी। ये बात बचत गटों के माध्यम से केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के संज्ञान में लिया जा रहा है। इस अवसर पर भाजपा कामगार आघाड़ी के महानगर अध्यक्ष भास्कर पराते इस दिशा पर विचार कर सरकारी विभागों को ऐसा पत्र भेजने की मांग कर रहे हैं। ज्ञापन सौंपने वाले प्रतिनिधि मंडल में बचत गट से सारिका पराते, अलका ठोसरे, रजत पराते आदि महिलाएं उपस्थित थी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल और भाजपा जैन प्रकोष्ठ महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष संदीप भंडारी के नेतृत्व में भाजपा Nagpur शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके के मार्गदर्शन में प्रथम Nagpur बैठक का आयोजन किया गया। ईशा कोलेकर जैन महिला प्रदेश अध्यक्ष भाजपा जैन प्रकोष्ठ की अध्यक्षता में बैठक संपन्न हुई। प्रमुख अतिथियों में सम्मानीय भाजपा शहर संगठन मंत्री सुनील मित्रा, अश्विनी जिचकार, भाजपा महिला आघाड़ी प्रदेश महामंत्री प्रशांत मानेकर जैन, प्रदेश सरचिटनीस भाजपा जैन प्रकोष्ठ नीता ठाकरे, भाजपा शहर महिला अध्यक्षा Nagpur उपस्थित थे। इस उद्घाटन सभा में सुनील मित्रा भाजपा संगठन मंत्री Nagpur ने संगठन के कार्यों के बारे में जानकारी दी। प्रस्तावना में भाजपा जैन प्रकोष्ठ की जानकारी प्रदेश सरचिटनीस प्रशांत मानेकर जैन ने सभी को दी। अध्यक्षीय मार्गदर्शन में प्रदेश महिला अध्यक्ष ईशा कोलेकर जैन ने समाज एवं संगठन के प्रति जिम्मेदारी की जानकारी दी। प्रीति रांका को विदर्भ सह प्रमुख, रेणुका काशीकर को भाजपा जैन प्रकोष्ठ के प्रदेश उप प्रमुख पद पर नियुक्त किया गया। अर्चना मुणोत की महिला शहर प्रमुख भाजपा जैन प्रकोष्ठ पद पर नियुक्ति हुई और मनोज गिल्लरकर की शहर भाजपा जैन प्रकोष्ठ के प्रमुख पद पर नियुक्ति हुई। इन तमाम नियुक्तियों का शहर के संगठन मंत्री सुनील मित्रा समेत अतिथियों ने स्वागत किया और नवनियुक्त पदाधिकारियों को बधाई दी। बिना के मंगलवारी स्थित दिगंबर जैन निःसही संस्थान में श्री दिगंबर जैन महासमिति महाराष्ट्र प्रदेश की ओर से मुनिश्री समाधिनंद महाराज की 19वीं पुण्यतिथि मनाई गई। कार्यक्रम की शुरुआत अतिथियों के हाथों पूजन एवं दीप प्रज्वलन से किया गया। मंगलाचरण पंकज खेड़कर ने किया। कार्यक्रम की अध्यक्षता भारतवर्षीय दिगंबर जैन तीर्थ क्षेत्र कमेटी के राष्ट्रीय महामंत्री संतोष पंढारी जैन ने की। अतिथि के रूप में मनपा नगर सेवक प्रवीण भीसीकर, निहसही संस्थान के अध्यक्ष सुरेश आगरेकर, महामंत्री सुमित लल्ला, श्री दिगंबर जैन महासमिति की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर ऋचा जैन, दिगंबर जैन परिवार मंदिर के ट्रस्ट के महामंत्री शीतल जैन, दिगंबर जैन बघेरवाल मंडल के अध्यक्ष दिनेश जोहरापुकर उपस्थित थे। अतिथियों का स्वागत सतीश पेंढारी, उदय जोहरापुकर, सूरज पेंढारी, पंकज बोहरा, देवेंद्र आगरेकर ने किया। कार्यक्रम का प्रास्ताविक श्री दिगंबर जैन महासमिति महाराष्ट्र प्रदेश के अध्यक्ष सुनील पेंढारी ने किया।
कार्यक्रम का संचालन अतिरिक्त महामंत्री डॉक्टर दीपक शेंडेकर एवं आभार प्रदर्शन महामंत्री सुधीर आगरेकर ने किया। कार्यक्रम में अजय टक्का मोरे, डॉक्टर सुरेश जोहरापुकर, प्रशांत मानेकर एवं परेश डाखोरे का विशेष सम्मान किया गया। कार्यक्रम में आनंदराव सवाने, विनय जुननकर, महेंद्र पेंढारी, अभय शहाकार, मनोज बंड, विजय उदापुरकर, प्रशांत कहाते, कैलाश खेड़कर, विलास आगरेकर, दिनेश सावलकर, मनोज गिल्लरकर आदि प्रमुखता से उपस्थित थे। शहर में संजय गांधी निराधार योजना के पूर्वी nagpur क्षेत्र में रहने वाले गरीबों को उनका पैसा नहीं मिला है और कई मामले ऐसे भी हैं जो तहसीलदार के पास अभी भी लंबित है। भाजपा nagpur शहर उपाध्यक्ष महेंद्र राउत ने अतिरिक्त जिलाधिकारी nagpur को इस बारे में ज्ञापन सौंपा। इस संदर्भ में योजना के पूर्व nagpur के पूर्व अध्यक्ष महेंद्र राउत ने इस योजना की तकरीबन 1900 लाभार्थी को ऑफलाइन आदि सदर पुलिस स्टेशन के पीएसआई गंगा काचूर को दिया गंगा काचूर को दिया था और साथ ही में योजना की पूरी सही जानकारी भी उन्हें दी। तहसीलदार ने इस योजना में घोटाले की सदर पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई है। सन 2017 के बाद से ऑफलाइन सुविधा बंद हो जाने से सभी ऑनलाइन सुविधा चालू हुई। उसके बाद प्रशासन ने करीब 1500 और लाभार्थी जोड़े। सन 2017 में जितने लाभार्थी थे, उनका पैसा नहीं आ रहा है। लाभार्थी लिस्ट में गड़बड़ी के कारण सरकार ने लाभार्थियों का पैसा रोक दिया है। ये पूरी जानकारी उप जिलाधिकारी को दी गई। महेंद्र राउत के साथ शहर भाजपा सह स्वागत प्रमुख सूरज सिंह ठाकुर, अभय घोरगड़े उपस्थित थे। राउत ने इस योजना में गड़बड़ी दूर कर 2017 में जो ऑफलाइन लाभार्थी थे, उन्हें इसका लाभ जल्द से जल्द मिलना चाहिए ऐसी मांग की। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष आयु वर्ग के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। साइबर शपथ की रोकथाम के लिए राज्य के हर जिले में साइबर थाना अथवा साइबर सेल बनाया जाएगा। साइबर अपराध को गंभीरता से लेते हुए गृह विभाग ने इस आशय के निर्देश दिए। गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने गुरुवार शाम को एक दिवसीय दौरे पर आकर शहर में संवाददाताओं से चर्चा करते हुए ये बात कही। गृह मंत्री ने कहा कि राज्य में कई स्थानों पर साइबर थाने अथवा साइबर सेल कार्य कर रहे हैं। साइबर अपराध के बढ़ते मामलों को देखते हुए पुलिस बेहद गंभीर है। इन मामलों की गुणवत्तापूर्ण जांच करके आरोपियों को सजा दिलाना जरूरी है। कंप्यूटर कौशल का विकास करने के लिए पुलिसकर्मियों को विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा। राज्य में सजा की दर कम होने वाले सवाल पर पाटिल ने कहा कि जांच की गुणवत्ता तमाम मामलों में गवाह के मुकर जाने से सजा की दर में बढ़ोतरी नहीं आ पाई है।
इसके लिए पुलिस की जांच प्रक्रिया में सुधार लाने और बेहतर तकनीकों को अमल में लाने का काम किया जा रहा है। वलसे पाटिल ने कहा कि आने वाले साल में महिलाओं के खिलाफ आपराधिक मामलों में कमी, दोषियों को सख्त सजा दिलाना तथा कानून व्यवस्था को बनाए रखना तथा पुलिस की छवि को जनता की हितैषी बनाना उनकी प्राथमिकता रहेगी। टेक्सटाइल पर पाँच प्रतिशत से बारह प्रतिशत जीएसटी बढ़ाने के तुगलकी निर्णय को केंद्र सरकार द्वारा स्थगित करने पर महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस व्यापारी व उद्योग सेल ने इतवारी गांधीबाग में व्यापारियों के साथ खुशियां मनाई। इस अवसर पर प्रदेश कांग्रेस व्यापारी व उद्योग सेल के मुखिया अतुल कोटेचा के नेतृत्व में सभी व्यापारियों ने एक दूसरे को लड्डू खिलाकर बधाई दी। इस अवसर पर बड़ी संख्या में व्यापारी और कांग्रेस कार्यकर्ता उपस्थित थे। अल अदिल ग्रुप यूएई के सीएमडी मसाला किंग डॉक्टर धनंजय दातार के बड़े बेटे और अल अदिल ग्रुप के डायरेक्टर ऋषिकेश दातार अब पुणे के दामाद बन गए हैं। ऋषिकेश ने पुणे के एक जाने माने बिजनेसमैन समीर लड़कत की बेटी आकांक्षा लड़कत के साथ विवाह कर लिया है। कोरेगांव पार्क एरिया में लड़कत रेसिडेंस में एक शानदार विवाह समारोह संपन्न हुआ, जो तीन दिनों तक चला और जिसमें महामारी से जुड़े नियमों का पूरा पालन हुआ। ये विवाह पारंपरिक भारतीय शैली के अनुसार हुआ और इसमें दातार और लड़कत परिवारों के सदस्य और रिश्तेदार भी मौजूद थे। राजनीति और व्यवसाय के क्षेत्र की जानी मानी हस्तियों को भी इस विवाह में बुलाया गया। केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री रामदास आठवले, मुंबई कांग्रेस के अध्यक्ष भाई जगताप, पूर्व सांसद धनंजय महाडिक, पूर्व विधायक Dhananjay Mane Patil, doctor D Y Patil, university के chancellor doctor P D Patil, pro vice chancellor doctor Bhagyashree Patil, Padmashri doctor Pratap Sinha Jadhav और श्रीमती गीता जाधव, डॉक्टर योगेश जाधव और स्मिता जाधव उपस्थित थे। दातार और लड़कत परिवार की ओर से डॉक्टर धनंजय दातार, वंदना दातार, रोहित दातार, समीर लड़कत और मानसी लड़कत ने मेहमानों का स्वागत किया। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि अध्यापकों के लिए नई शिक्षा नीति के अंतर्गत मानकीकरण आवश्यक है। बदलते परिदृश्य में ऑनलाइन एवं ऑफलाइन शिक्षा में शिक्षकों को नई चुनौतियों का मुकाबला करने के लिए तैयार रहना है। प्रोफेसर शुक्ल राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एवं शिक्षा विभाग महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के संयुक्त तत्वावधान में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत शिक्षकों के राष्ट्रीय व्यवसायगत मानक विषय पर आयोजित मुक्त सदन विमर्श कार्यक्रम के उद्घाटन सत्र को संबोधित कर रहे थे। बुधवार को विश्वविद्यालय के गालिब सभागार में आयोजित कार्यक्रम में डॉक्टर हरि सिंह गौर, विश्वविद्यालय सागर मध्य प्रदेश की कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के अवर सचिव डी के चतुर्वेदी एवं राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के ऋषभ खन्ना, मुंबई विश्वविद्यालय के शिक्षा विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर सुनीता मगरे, शिक्षण शास्त्र संकुल स्वामी रामानंद तीर्थ मराठवाड़ा विद्यालय नांदेड़ के निदेशक प्रोफेसर डॉक्टर चंद्रकांत राघव बाविस्कर, राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय के शिक्षा विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर राजश्री वैष्णव, संत गाड़गे बाबा अमरावती विश्वविद्यालय के शारीरिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर अविनाश असनारे, हिंदी विश्वविद्यालय के अधिष्ठाता प्रोफेसर मनोज कुमार आदि उपस्थित थे।
Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने गुरुवार को प्लास्टिक पतंग के खिलाफ कार्रवाई की। एनडीएस दस्ते ने 10 जोन में 48 पतंग की दुकानों के खिलाफ कार्रवाई की। इसके अलावा एनडीएस दस्ते ने तीन प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की और बीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने 38 प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में जोन सर्च टीमों ने ये कार्रवाई की। पिछले कुछ दिनों में कोरोना वायरस संक्रमण की पृष्ठभूमि के खिलाफ एक नए प्रकार के कोरोना वायरस के वेरिएंट ओमिक्रॉन का पता चला है, जिससे संक्रमण का एक नया खतरा पैदा हो गया है। ओमिक्रॉन वायरस से सामान्य नागरिकों में संक्रमण फैलने की बहुत अधिक संभावना है। इस पृष्ठभूमि के खिलाफ स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से महाराष्ट्र के नागरिक बड़ी संख्या में एक साथ एकत्रित न हो, ये आदेश 29 दिसंबर 2021 को जारी किया गया है। महाराष्ट्र सरकार के उपरोक्त परिपत्र के अनुसार जिला पुलिस बल ने इस साल 31 दिसंबर 2021 और नए साल 1 जनवरी 2022 को सादगी से मनाने का आह्वान किया है। जिले में 34 जगहों पर नाकेबंदी और पैंसठ फिक्स पॉइंट स्थापित किए गए हैं। Hotel, lodge, tourist spot, hall की जांच और अवैध शराब और नशीले पदार्थों के खिलाफ कार्रवाई के लिए सभी थानाओं के अंतर्गत पुलिस गश्ती दल का गठन किया गया है। सिटी पुलिस की ओर से एक पुलिस अधीक्षक, एक अपर पुलिस अधीक्षक, चार अनुमंडल पुलिस अधिकारी, 21 पुलिस निरीक्षक सहायक, 38 पुलिस निरीक्षक व उप पुलिस निरीक्षक तथा तीन सौ उनचालीस अन्य पुलिस अधिकारी नियुक्त किए गए हैं। नए साल के स्वागत के अवसर पर नागरिकों को घर से बाहर नहीं जाना चाहिए, इस आशय का आह्वान पुलिस अधिकारियों ने किया है। सावनेर विधानसभा क्षेत्र के विधायक सुनील केदार को महाराष्ट्र राज्य सरकार में पशु संवर्धन, दुग्ध विकास, खेल व युवा कल्याण मंत्री तथा वर्धा जिले के पालक मंत्री के पद पर दो वर्ष पूर्ण होने पर उनका पुष्पगुच्छ देकर स्वागत किया गया। सावनेर पंचायत समिति के सभागृह में आयोजित महाआवास योजना के अंतर्गत लाभार्थियों के पट्टे वितरण कार्यक्रम में पधारे महाराष्ट्र राज्य सरकार के मंत्री सुनील केदार का वरिष्ठ समाजसेवी साहेबराव विरखरे, भूतपूर्व नगर उपाध्यक्ष गोपाल घटे, सावनेर तालुका मराठी पत्रकार संघ के कार्याध्यक्ष किशोर ढूंढेले, जिला परिषद सदस्य प्रकाश खापरे, नांदा गोमुख पंचायत समिति के सदस्य गोविंदा ठाकरे, सावनेर कलमेश्वर विधानसभा क्षेत्र युवक कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश खंगारे आदि ने पुष्पगुच्छ देकर स्वागत किया। राज्य के राजस्व मंत्री और कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता विजय वडेट्टीवार ने Nagpur हवाई अड्डे पर पत्रकारों से बात करते हुए कई मुद्दों पर अपने विचार व्यक्त किए। इस दौरान उन्होंने विदर्भ में हुई ओलावृष्टि से खराब हुई फसल की सरकारी अधिकारियों द्वारा पंचनामा करने और मुआवजा दिलवाने की जानकारी दी। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि सरकार द्वारा नुकसान भरपाई जल्द से जल्द देने का प्रयास किया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने कालीचरण महाराज को हिंदुत्व और धर्म के नाम पर काला धब्बा बताया। कालीचरण महाराज जैसे लोग दरअसल धार्मिक कार्य कम और नागरिकों को धर्म के नाम पर भड़काने का काम ज्यादा करते हैं।
आम आदमी पार्टी के विदर्भ संगठन मंत्री आकाश सपेलकर ने हाल ही में चंडीगढ़ महानगर पालिका चुनाव पर जीत के बारे में अपने विचार व्यक्त करते हुए बताया कि चंडीगढ़ महानगर पालिका चुनाव में आम आदमी पार्टी की जबरदस्त जीत से देश के बड़े राजनीतिक दलों को मानो जोर का झटका धीरे से लग गया है। इसका असर पूरे भारत के आप कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों में आने वाले विधानसभा और पंचायत समिति चुनाव को लेकर जोश का माहौल है। आने वाले समय में नागपुर में भी महानगर पालिका चुनाव है। दरअसल नागरिक सक्षम नेतृत्व प्रदान करने वाले और उनकी समस्याओं को सुलझाने वाले नेताओं और नगर सेवकों की तलाश कर रहे हैं। आकाश सपेलकर ने बताया कि उनका नागपुर महानगर पालिका के संदर्भ पर वरिष्ठ नेताओं से उनकी चर्चा हुई है और जल्द ही सक्षम नेतृत्व के बल पर आम आदमी पार्टी नागपुर महानगर पालिका चुनाव लड़ेगी और चंडीगढ़ महानगर पालिका चुनाव जैसा बेहतरीन प्रदर्शन करेगी। देवेंद्र फडणवीस सरकार के दौरान तत्कालीन विधायक डी मल्लिकार्जुन रेड्डी ने रामटेक यात्रा स्थल विकास की बहुत कोशिश की थी। उन्होंने राज्य सरकार से तीर्थ विकास की समग्र योजना का प्रारूप सरकार के सामने रखा था। राज्य सरकार ने रामटेक तीर्थ विकास योजना के तहत प्रस्तावित विभिन्न विकास कार्यों के लिए 150 करोड़ रुपए स्वीकृत किए थे। हालांकि इनमें से कुछ कार्यों को वन एवं पुरातत्व विभाग नियम दिखाकर रद्द कर दिया गया। अनुमान लगाया जा रहा है कि लगभग आठ करोड़ तिरसठ लाख रुपए के विकास कार्य रद्द कर दिए गए हैं। इन कार्यों के रद्द होने से नागरिकों और भक्तों में बहुत आक्रोश है। रामटेक तीर्थ क्षेत्र विकास योजना में प्रस्तावित 150 करोड़ रुपए के कार्यों में से प्रथम चरण में 50 करोड़ रुपए के विभिन्न विकास कार्यों को प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान की गई। अतः प्रथम चरण लोक निर्माण विभाग ने टेंडर प्रक्रिया पूरी कर 16 काम शुरू कर दिए हैं। लोक निर्माण विभाग के अधिकारियों ने वन एवं पुरातत्व विभाग द्वारा अनापत्ति प्रमाण पत्र नहीं मिलने से आठ करोड़ तिरसठ लाख रुपए के कार्य रद्द कर दिए हैं। इन हालातों पर भाजपा नेता डी मल्लिकार्जुन रेड्डी ने नाराजगी जताई और सरकार से जरूरी कदम उठाने का आह्वान किया।
तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।